हेलो एंड welcome friends, आज की ये वीडियो Microsoft Excel की और Microsoft Excel में यहाँ पे देख सकते हैं डेट लिखा हुआ है, ठीक है। हम इसमें से मंथ, ईयर और डे एक्सट्रैक्ट करके देखेंगे। देखिए इसका एक फॉर्मूला टेक्स्ट का होता है, तो यहाँ टेक्स्ट का फॉर्मूला आप लगा लीजिए, ठीक है। और हमें क्या एक्सट्रैक्ट करना है, यहीं से एक्सट्रैक्ट करना है। और क्या एक्सट्रैक्ट करना है, हमें इसमें से मंथ एक्सट्रैक्ट करना है। तो डबल इंटेड कोट्स ओपन कीजिए, यहाँ पर फोर टाइम लिखिए एम, ठीक है। ब्रैकेट को क्लोज कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं चौथा महीना अप्रैल का है, आप इसको ड्रैग करवा लीजिए, आपका सारे मंथ का डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। ये देख सकते हैं मंथ का डिटेल आ चुका है, ठीक है। अब ईयर को करना है तो यहाँ पर इज इक्वल टू टेक्स्ट लगाइए। टेक्स्ट लगाने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली इसी डेट को सेलेक्ट कर लेना है, कॉमा देना है। अब चूंकि यहाँ पे ईयर लेना है तो यहाँ पे फोर टाइम वाई लिखिए, ब्रैकेट को क्लोज कीजिए, एंटर प्रेस कीजिए। तो यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर ईयर भी एक्सट्रैक्ट होकर आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ डे को एक्सट्रैक्ट करना है तो यहाँ पर टेक्स्ट का फॉर्मूला लगाइए। टेक्स्ट का फॉर्मूला लगाने के बाद इसी डेट को सेलेक्ट कीजिए, कॉमा दीजिए और यहाँ पर फोर टाइम डी लिखिए, बस काम हो गया। ब्रैकेट को क्लोज कीजिए, डबल इंटेड कोट्स क्लोज कर दीजिए और यहाँ पे डे भी पता चल जाएगा कि कौन सा दिन उस दिन था, ठीक है। तो ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.